नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence and Modern Warfare में। सो दोस्तों, भारत का indigenous fifth generation fighter jet AMCA यानी Advance medium combat aircraft project पर अब तक की सबसे बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। इसराइल हमास जंग के बीच भारत अपनी हवाई सुरक्षा को लेकर काफी एक्टिव हो चुका है। ऐसा लग रहा है कि भारत सरकार की कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी ने न्यू डिफेंस डील और उनकी मैन्युफैक्चरिंग्स के लिए अपने खजाने का दरवाजा खोल दिया है, जहां नॉन स्टॉप एक के बाद एक बड़े डिफेंस प्रोजेक्ट पर गवर्नमेंट काम कर रही है। दोस्तों, भारत का one of the biggest and ambitious fifth generation fighter jet project AMCA पर पिछले कुछ सालों से गवर्नमेंट ऑफ india और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा उसकी मैन्युफैक्चरिंग को लेकर काफी अनसर्टेनिटीज बनी हुई थी, जिसके पीछे मेन रीजन था एक ऐसे जेट इंजन की रिक्वायरमेंट जो फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के लिए एडिक्वेट थ्रस्ट जनरेट कर सके। दोस्तों, गुड न्यूज ये है कि फिफ्थ जनरेशन AMCA के प्रोडक्शन में आने वाली परेशानी को गवर्नमेंट ऑफ india ने सॉल्व कर लिया है और फिफ्थ जनरेशन AMCA की 1st Fly 2028 तक एक्सपेक्ट की जा रही है। Recently fifth generation stealth AMCA में लगने वाले इंजन के डेवलपमेंट के लिए DRDO ने HAL और सैफ्रॉन के साथ डील साइन किया है, जिसके तहत DRDO, HAL और सैफ्रॉन को ज्वाइंटली भारत का fifth generation stealth fighter jet के लिए 120 किलो न्यूटन तक का हाई थ्रस्ट जनरेट करने वाला इंजन अगले पांच सालों में डेवलप करेंगे। वेल दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। दरअसल DRDO स्वदेशी जेट इंजन कावेरी को डेवलप करने पर काम कर रहा था, but unfortunately DRDO jet engine की क्रिटिकल कंपोनेंट को डेवलप करने में सक्सेस नहीं हुआ, जिसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और DRDO सैफ्रॉन के साथ मिलकर हाई थ्रस्ट जनरेट करने वाले इंजन के डेवलपमेंट पर काम नेक्स्ट ईयर 2024 में शुरू करेंगे। फ्रांसीसी कंपनी सैफ्रॉन एरो इंजन के डिजाइन और उसके डेवलपमेंट में ग्लोबल लीडर है, जो अब DRDO के साथ पार्टनरशिप में 120 किलो न्यूटन तक का हाई थ्रस्ट जनरेट करने वाला इंजन को ज्वाइंटली भारत में ही डेवलप करेगा। दोस्तों, सबसे इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बात यह है कि फ्रांसीसी कंपनी सैफ्रॉन भारत के upcoming fifth generation stealth fighter jet में लगने वाले उस इंजन के कंपोनेंट को लोकली यानी भारत में ही बनाएगी, जिससे इन फ्यूचर उसके कंपोनेंट की सप्लाई आसान हो जाएगी। इस जेट इंजन की टेक्नोलॉजी मिलने से भारत की फाइटर जेट डेवलपमेंट प्रोग्राम की कैपेबिलिटी काफी एडवांस हो जाएगी और भारत भी उन इलाइट देशों में शामिल हो जाएगा जिसके पास जेट इंजन और fifth generation stealth fighter jet बनाने की टेक्नोलॉजी है। दोस्तों, आपने सुना होगा कि चीन का जे ट्वेंटी एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है, पर अभी तक उस पर कोई ऑथेंटिक प्रूफ दुनिया के सामने नहीं आया है। दूसरी तरफ यह भी कहा जाता है कि Pakistan Turkish fifth generation fighter jet Kaan के डेवलपमेंट प्रोग्राम में भी शामिल है, पर चीन पाकिस्तान से आने वाली खबर लेस ऑथेंटिक होती है। इन देशों से प्रॉपर और राइट न्यूज निकालना काफी डिफिकल्ट होता है एज कंपेयर टू india. कारण है कि चीन में कम्युनिस्ट सरकार है जो वहां के हर एक इंस्टीट्यूशन पर कंट्रोल रखती है। वहीं भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ की हर खबर पब्लिक डोमेन में होती है, इसलिए भारत की तरफ से कभी भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को लेकर कोई भी फेक न्यूज स्प्रेड नहीं की जाती है। पर चीन और पाकिस्तान पूरी तरह फेक एंड प्रोपेगेंडा फैलाने पर काम करते हैं। भारतीय आर्म्स और एमुनेशन चाइनीज और पाकिस्तानी हथियारों के मुकाबले ज्यादा एडवांस और रिलायबल होते हैं, because हम जल्दबाजी में नहीं, देर से आए पर दुरुस्त आए वाली नीति पर काम करते हैं। सो दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching this video.